Hey guys, welcome to my channel. Guys, आज की वीडियो में हम सीखेंगे pant plazo की cutting. बहुत ही इजी मेथड से हम सीखेंगे। तो ये हमारा दो मीटर का कपड़ा है प्लाजो की cutting के लिए, इसी पर हम cutting करेंगे। आपको तीन साइज़ की ज़रूरत है यहाँ पर। एक लेंथ चाहिए, दूसरी हिप की साइज़ चाहिए और कमर की साइज़ चाहिए। कमर की साइज़ हम लास्टिक डालने के लिए ही यूज करेंगे, cutting में हमको कोई ज़रूरत नहीं है कमर की साइज़ की। तो आपकी जो भी साइज़ है, मैं सारी साइज़ कवर करूँगी। आपकी जो भी साइज़ है आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग पैंट की cutting कीजिए। यहाँ पे हमारी साइज़ है चौंतीस इंच हिप की है जो cutting करनी है, और लेंथ उसकी रखनी है रेडी उनतालीस इंच की, और कमर की साइज़ जो है सत्ताईस इंच है। इसी मेजरमेंट पे हमको प्लाजो की cutting करनी है। आप वीडियो में कंटिन्यू बनी रहिए। तो चलिए हम प्लाजो की cutting देखते हैं। तो ये हमने डबल फोल्ड में कपड़े को इस प्रकार से लंबाई में फोल्ड कर लिया है। ऊपर के साइड से आपका कपड़ा अगर तिरछा हो तो आप उसको सीधा कट कर लीजिए। कट करने के बाद हम मेजरमेंट लेते हैं। तो यहाँ पे हमको cutting करनी है उनतालीस इंच का रेडी इसकी लंबाई रखनी है, सत्ताईस इंच कमर है और हिप की जो साइज़ है वो चौंतीस इंच है। तो यहाँ पे जो साइज़ हमको cutting में दो ही चाहिए, लेंथ चाहिए और इसकी हिप की साइज़ चाहिए। तो ऊपर से हमारा कपड़ा देखिए सीधा है। आपका अगर तिरछा हो तो आप इसको सीधी लाइन ड्रॉ कर लीजिए। वहाँ से हमने दो इंच पे एक निशान लगा लेंगे। ये ये दो इंच का निशान हम लास्टिक डालने के लिए लगाते हैं। इस लाइन को हम इस प्रकार से सीधा कर लेंगे। गाइस, मैं यहाँ पे फुल लास्टिक वाला प्लाजो बना रही हूँ। आपको अगर आगे बेल्ट लगाना होगा तो उसका जो cutting का तरीका वो चेंज हो जाएगा। अब हमको लेना है हिप की साइज़। ये हमारी लेंथ है तो लेंथ हम बाद में देखेंगे। हमको लेना है हिप की साइज़। हिप की जो भी आपकी साइज़ हो उसका फोर्थ भाग आप रख लीजिए। फोर्थ भाग में यहाँ से हमने साढ़े आठ इंच पे निशान लगाया। अब हमने डेढ़ इंच ऐड कर लेंगे। अगर आपको ज़्यादा कंफर्टेबल चाहिए तो आप दो इंच ढाई इंच तक बढ़ा सकते हैं। तो ये हमारा टोटल हो गया हो गया साढ़े ग्यारह इंच। साढ़े ग्यारह इंच पे हम यहाँ से देख लेंगे कि इसका सीधा कहाँ आ रहा है, एक निशान लगा लेंगे। तो ये निशान हम लगाते हैं बस सीधा करने के लिए। हम आसन निकालेंगे तो आसन हमको हिप का फोर्थ भाग लेना है। जो भी आपकी हिप की साइज़ है उसका फोर्थ भाग लेना है, उसमें दो इंच ऐड कर लेना है। जैसे हमारी हिप नॉर्मल साइज़ है चौंतीस इंच है तो हमने दो इंच का ऐड लिया। आप अगर हैवी साइज़ है तो आप तीन इंच, साढ़े तीन इंच, ढाई इंच, जैसे नॉर्मल साइज़ के अकॉर्डिंग मैं बता देती हूँ कि आपकी नॉर्मल साइज़ है तो आप ढाई इंच तक ऐड कीजिए। जैसे चौंतीस छत्तीस है तो आप ढाई इंच ईजिली ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने साढ़े आठ इंच हिप का फोर्थ भाग लिया और दो इंच इसमें ऐड कर लिया। साढ़े दस पे इस प्रकार से निशान लगा लिया है। की साइज़ ज़्यादा बड़ी है, फोर्टी प्लस है, तो आप साढ़े तीन इंच, तीन इंच तक यहाँ ऐड कर सकते हो, क्योंकि आपको आसन की लंबाई बढ़ानी पड़ेगी।
अब हम क्रोच एरिया की गुलाई के लिए लाइन आगे करेंगे तो वहाँ पे भी यही रूल हमको अपनाना पड़ेगा कि अगर हमारी साइज़ बड़ी है तो हम वहाँ पे साढ़े तीन इंच तीन इंच रखेंगे, नहीं तो नॉर्मल साइज़ में ढाई इंच हम रखते हैं। तो यहाँ पे हमने जैसे कि नॉर्मल साइज़ ही है चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस है, तो इसमें हमने दो, ढाई, तीन तक रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे चौंतीस साइज़ में दो इंच रखा है। आप इसको समझ लीजिए कि आपको कौन सी साइज़ है और कितना रखना है। तो यहाँ पे हमने क्रोच एरिया के लिए जो लाइन ड्रॉ किया आगे, तो यहाँ पे हमने ढाई इंच का कर लिया है चौंतीस की साइज़ में। आप अगर फोर्टी प्लस यहाँ पर साइज़ है तो आप यहाँ पे जैसे जैसे साइज़ मतलब बढ़ेगी वैसे वैसे आपको हाफ इंच हाफ इंच करके साढ़े तीन इंच तक इस लाइन को आगे करना होगा। तो इस प्रकार से हमने ढाई इंच का लाइन इस प्रकार से ड्रॉ करके और इसकी आर्मोल सॉरी क्रोच एरिया की गोलाई इस प्रकार से दे देंगे। ये क्रोच एरिया की गुलाई हमारी ज़्यादा गहरी भी नहीं होनी चाहिए, इस प्रकार से जैसा कि वीडियो में आप देख पा रहे हैं। तो इसी साइड से आपको क्रोच एरिया की गुलाई देनी है। अब हमको लेंथ लेनी है, तो लास्टिक का निशान लगा रखें, लाइन ड्रॉ कर रखें, वहाँ से इंच टेप को रखेंगे नीचे की साइड में जो भी आपको रेडी लेंथ रखनी है वहाँ पे एक निशान लगाएंगे। एक निशान हम दो इंच पे और लगाएंगे जो नीचे फोल्ड के लिए होगा। इन दोनों लाइन को हम इस प्रकार से आगे बढ़ा लेंगे। देन हम इस दूरी को इस प्रकार से नाप लेंगे। ये हमारा आ गया सवा तीन तेरह इंच का, तो इस प्रकार से हम फोल्ड कर लेंगे। पौने सात इंच पे यहाँ हाफ में हम एक निशान लगा लेंगे। तो एक निशान हम नीचे बॉटम के साइड भी पौने सात इंच पे लगाएंगे यहाँ से, जिससे कि ये हमारा सेंटर की लाइन निकल जाए। तो इस सेंटर की लाइन को हम इस प्रकार से ड्रॉ कर लेंगे। सेंटर की लाइन निकालने का मेन मकसद यही होता है कि हमारा बॉटम सेंटर से ही निकले, उसको मैनेज करने के लिए हम इस लाइन को लगाते हैं। अगर आपका बॉटम एक साइड से ज़्यादा हो जाएगा तो आपके क्रोच एरिया में घुमाव खिंचाव इस प्रकार की प्लाजो में प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है। तो इसलिए हम ये सेंटर से ही निकालते हैं। इस दूरी को मैनेज करके हमने यहाँ पे सेंटर में एक लाइन लगाया। अब हमको हाफ बॉटम इधर से लेना, हाफ बॉटम इसी लाइन की इधर से लेना, दोनों साइड से हम लेंगे। हम इस निशान को सेप पट्टी से मिला लेंगे इस प्रकार से, जैसा कि वीडियो में आप देख पा रहे हैं। बॉटम से और क्रोच एरिया से हम इस प्रकार से मिला देंगे। दूसरी साइड हम बॉटम से और क्रोच एरिया के साइज का जो निशान है सामने का, वहाँ से हम मिला के इस प्रकार से निकाल लेंगे। तो गाइज़ वीडियो में आपको कहीं पर भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ पर हम हल्का सा झुकाव दे देंगे, कोना सा हमारा ना निकला हो। और मैं सारे कमेंट रीड करती हूँ और सबके रिप्लाई भी देती हूँ। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है।
ये हमारा फोल्ड है इलास्टिक का और हमने यहाँ पे कमर की साइज़ जो भी आपकी हिप साइज़ है उसका फोर्थ भाग लेके डेढ़ इंच मार्जिन ऐड करके यहाँ पे निशान लगा लिया है। निशान लगाने के बाद हमने आसन की दूरी ली है तो आसन में हमने फोर्थ भाग हिप का लिया, उसमें दो इंच ऐड किया है और इसका निशान लगाया है। आगे के साइड जो हमने क्रोच एरिया के लिए लाइन निकाला है उसको हमने ढाई इंच का निकाला है। ये दूरी आपकी जैसे जैसे साइज़ बढ़ेगी वैसे वैसे हाफ इंच हाफ इंच करके साढ़े तीन इंच तक आप इसको बढ़ा सकते हैं। और ये साइज़ हम निकाल के सेंटर की लाइन एक निकालेंगे। इसी लाइन के हाफ बॉटम हम इधर रखेंगे, हाफ उधर रखेंगे। यहाँ पे मैंने आठ इंच का बॉटम रखना रखा है, थोड़ा चौड़ा में रखा है। तो आपको जितना भी रखना हो सात इंच छः इंच आप हाफ इधर से लीजिए, हाफ उधर से लीजिए। तो हमने ये फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। इस पार्ट को हम फोल्ड करके साइड में रख लेंगे। बैक पार्ट की जो हमारा कपड़ा बचा उसकी कटिंग के लिए हम कपड़े को इस प्रकार से आगे बढ़ा लेंगे। इसी फोल्ड को आगे बढ़ाने के बाद हम इस पर सेट करेंगे फ्रंट पार्ट को। फ्रंट पार्ट को हम अच्छी तरह से इस पर फैला के देख लेंगे। तो हमको पीछे के साइड से कोई मार्जिन बैक पार्ट में नहीं रखना होता है, आगे के साइड से हमको मार्जिन रखना होता है। तो यहाँ पे हमने जब सेट किया तो हमारा ये मार्जिन थोड़ा सा आगे के साइड कम हो रहा है, ऊपर तो आ जा रहा है, नीचे यहाँ पे थोड़ा सा कम हो रहा है। ये हमको एक इंच रखना था तो ये हाफ इंच पौन इंच के करीब ही है, तो कोई नहीं, हम इसमें मैनेज कर लेंगे। लेकिन आपके पास एक्स्ट्रा कपड़ा है तो आप नीचे बॉटम से एक इंच एक्स्ट्रा रखिए और क्रोच एरिया से आपको दो इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा रखना है। इस प्रकार से हमने ये दो इंच बढ़ा लिया है और क्रोच एरिया के लाइन को हम सीधा ऊपर ड्रा कर लेंगे। यहाँ से हमने देखिए दो इंच यहाँ पे एक निशान लगाया लाइन का और इसको हम सीधा लाइन ऊपर कर लेंगे। इसको मतलब हमको ऊपर के साइड से दो दो इंच का मार्जिन रखना है बैक पार्ट में, नीचे आप डेढ़ इंच एक इंच रख सकते हो। यहाँ पे मैंने बॉटम चौड़ा कट किया था पहले ही, तो मेरे थोड़ा सा कम हो रहा है तो कोई फ़र्क इतना नहीं पड़ेगा, मैं वहाँ पे मैनेज कर ले रही हूँ। लेकिन आपके पास कपड़ा हो तो आप ज़रूर एक इंच बढ़ा के रखिए। इस प्रकार से हम क्रोच एरिया की गोलाई दे देंगे और हमको पीछे वाले पार्ट का आसन भी दो इंच एक्स्ट्रा रखना होता है, क्योंकि पीछे वाले पार्ट में हमारा खिंचाव आता है आसन में, तो इसकी अच्छी फिटिंग के लिए हम इस प्रकार से दो इंच डेढ़ इंच एक्स्ट्रा नॉर्मल साइज़ में रखेंगे। साइज़ आपकी जैसे जैसे बढ़ेगी इसको भी हमको बढ़ाना होगा। तो यहाँ पे हमने इस साइज़ में डेढ़ इंच रख रहे हैं। इसको हमने डेढ़ इंच पीछे से बढ़ा के इस प्रकार से तिरछी लाइन बैक पे मिला दिया है। पीछे वाले साइड पे ऐसे हम कोई मार्जिन नहीं रखेंगे, बस आगे के आसन के साइड में ही हम डेढ़ इंच का मार्जिन रख रहे हैं यहाँ पर। अब हमको बॉटम के साइड भी इस प्रकार से सेप पट्टी से मिला लेना है।
इस प्रकार से हम रखेंगे और इसकी लाइन ड्रा कर लेंगे। नीचे हम यहाँ पर थोड़ा सा लाइन को मैनेज कर लेंगे क्योंकि हमारा कपड़ा कम है। आपको ये नीचे तक एक इंच रखना है इस प्रकार से। तो गाइज़ वीडियो में कहीं पर भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो और वीडियो देखने के बाद आप रिस्पॉन्स ज़रूर देना कि वीडियो आपको कैसी लगी। आप लोग कमेंट करते हो तो हमको अच्छा लगता है और हम नेक्स्ट वीडियो बड़े उत्साह के साथ फिर बनाते हैं। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो यहाँ पे हमने ये लाइन कंप्लीट कर रखी है, अब हम इसकी cutting कर लेंगे। मैं एक बार फिर से ऊपर के साइड आप लोगों को क्लियर कर दूं कि यहाँ मैंने दो इंच बढ़ाया और यहाँ भी दो इंच बढ़ा के इस लाइन को सीधा ऐसे कर लिया और यहाँ पे क्रोच एरिया की गोलाई दे दी। ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ये बैक पार्ट की गोलाई देते हुए इस प्रकार से हमने डेढ़ इंच आसन को ऊपर कर लिया है और ये पीछे के साइड से कोई मार्जिन नहीं है, बस आसन पे ही डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन रखा है लंबाई में। तो इस प्रकार से नीचे देखिए यहाँ पे हमारा थोड़ा सा कपड़ा हाफ इंच कम हो जा रहा है और अब हम इसकी cutting कर लेंगे। इस प्रकार से आप इजीली किसी भी साइज़ की pant plazo की cutting आप कर सकते हो। जो हमने आसन के साइड से मार्जिन बैक पार्ट में रखा है, ये केवल बैक पार्ट मतलब आसन के साइड से ही रखना है, पीछे से हमको कोई एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखना है, बराबर में कट कर लेना है। तो इस प्रकार से हमारी ये cutting हो चुकी है। अब हम पॉकेट की cutting करेंगे। तो यहाँ पे हमको एक साइड पॉकेट भी लगानी है। ये डबल में हमारा कपड़ा है, पॉकेट की लेंथ हमने तेरह इंच ले ली है। इस प्रकार से लाइन ड्रॉ कर ली है। नीचे की चौड़ाई हमने छः इंच की रखी है, ऊपर की सात इंच की रख ली है। और नीचे से हमने जहाँ से चौड़ाई ज़्यादा है वहाँ से हमने डेढ़ इंच पे इस प्रकार से गोलाई दे देंगे पॉकेट में और इसकी cutting कर लेंगे। पॉकेट cutting करना बहुत ही इजी है। मैं इसकी वीडियो बहुत ही डिटेल में बना रखी हूँ कि पॉकेट की cutting कैसे करें, उसे अटैच कैसे करें। अटैच करना इसका थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, तो आप अगर सीखना चाहते हैं तो मैंने दो वीडियो अपने चैनल पर Rekha Creation पर अपलोड कर रखा है। वहाँ मैंने डिटेल में उस वीडियो में बस पॉकेट लगाना और cutting करना ही बताया है, बहुत ही डिटेल में बताया है। अगर आप उस वीडियो को देखते हैं तो आपको ज़रूर पॉकेट लगाना आ जाएगा। तो ये हमारी कंप्लीट cutting हो चुकी है। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Thank you for watching my video. Take care, bye.